Supreme court ने कहा है कि देश को T N Seshan जैसे चुनाव आयुक्त की ज़रूरत है। ये वही T N Seshan हैं जिन्हें पश्चिम बंगाल के तत्कालीन मुख्यमंत्री ज्योति बसु ने पागल कुत्ता तक कह दिया था। बिहार के मुख्यमंत्री रहे लालू प्रसाद यादव ने तो एक बार गुस्से में यहाँ तक कह दिया था कि शेषनवा को भैंसिया पे चढ़ाकर गंगा जी में हिला देंगे। जब Seshan को भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त बनाने की बात आई तो राजीव गांधी ने कहा था कि वो दाढ़ी वाला उस दिन को हमेशा कोसेगा जब उसने Seshan को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाने का फैसला किया था। कौन था वो दाढ़ी वाला जिसने Seshan को मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया? लालू और Seshan के बीच इतनी तल्खी क्यों थी? इस podcast में वो सारे किस्से जानेंगे। ये भी बताएंगे कि क्यों कहा जाता है कि राजनेता या तो भगवान से डरते हैं या फिर Seshan से। नमस्कार, मैं उपेंद्र कुमार। सियासत में आज बात भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे T N Seshan की। तो आइए सुनते हैं Seshan की कहानी। साल उन्नीस सौ पंचानवे में बिहार विधानसभा के चुनाव होने थे। उस समय बिहार में बूथ कैप्चरिंग की घटनाएं आम थी और निष्पक्ष चुनाव कराना इतना आसान नहीं था। लिहाजा Seshan ने बिहार विधानसभा का चुनाव टाल दिया। इससे तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव काफ़ी नाराज हुए। उन्होंने Seshan को अपने अंदाज में कोसते हुए कहा था कि शेषनवा पगला सांड जैसा हो गया है, मालूम नहीं है कि हम रस्सा बांध के खटाल में बंद कर सकते हैं। हद तो तब हो गई जब Seshan ने बिहार विधानसभा का चुनाव चौथी बार टाल दिया। इससे तिलमिलाए लालू प्रसाद यादव ने तब के बिहार मुख्य चुनाव आयुक्त रहे आर जे एम पिलई को फोन लगा दिया। पिलई ने जैसे ही फोन उठाया, लालू भड़क गए। लालू ने फोन पर ही कहा कि पिलई, हम तुम्हारा चीफ मिनिस्टर हैं और तुम हमरा अफसर। इस शेषनवा बीच में कहाँ से टपकता रहता है, फैक्स भेजता रहता है, हम सब फैक्स वैक्स उड़ा देंगे, बस चुनाव हो जाने दो। शेषनवा को भैंसिया पे चढ़ाकर गंगा जी में हिला देंगे। इसका जिक्र पत्रकार संकर्षण ठाकुर ने अपनी किताब बंधु बिहारी में किया है। दरअसल T N Seshan को भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त बनाने के लिए सुब्रमण्यम स्वामी ने मनाया था। हालांकि इससे पहले कैबिनेट सचिव रहे विनोद पांडे ने भी उन्हें यह प्रस्ताव दिया था, लेकिन Seshan ने विनोद के प्रस्ताव को टालते हुए कहा था कि विनोद, तुम पागल तो नहीं हो गए, कौन जाना चाहेगा निर्वाचन सदन में। लेकिन जब सुब्रमण्यम स्वामी ये प्रस्ताव Seshan के पास लेकर गए तो मना नहीं कर पाए, क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी साठ के दशक में Seshan को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ा चुके थे। ऐसे में स्वामी और Seshan के बीच गुरु और शिष्य का रिश्ता था। हालांकि Seshan ने स्वामी से ये ज़रूर कहा कि वो कुछ लोगों से परामर्श लेने के बाद अपनी स्वीकृति देंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, थोड़ी बात उर्दू नामा के बारे में कर लेते हैं। अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि उर्दू नामा हमारी एक podcast सीरीज़ है और उसकी होस्ट फवेहा हैं। वो इस हफ्ते सर्दी से जुड़ी शायरी, नज़में और पोएट्री पढ़ी हैं और समझाई हैं। इस podcast को आप अपने मनपसंद प्लेटफॉर्म पर सुन सकते हैं। तो अब चलते हैं Seshan की कहानी की ओर।
T N Seshan की जीवनी Seshan एन इंटीमेट स्टोरी लिखने वाले वरिष्ठ पत्रकार के गोविंदन कुट्टी बताते हैं कि स्वामी के जाने के बाद Seshan ने राजीव गांधी को फ़ोन मिलाया। राजीव गांधी ने जैसे ही फ़ोन उठाया तो Seshan ने कहा कि वो तुरंत उनसे मिलना आना चाहते हैं। जब वो उनके यहाँ पहुँचे तो राजीव गांधी अपने ड्राइंग रूम में थोड़ी उत्सुकता के साथ उनका इंतज़ार कर रहे थे। Seshan जैसे ही पहुँचे तो राजीव गांधी ने अपने एक सहकर्मी को जोर से आवाज़ लगाते हुए कहा कि फैट मैन is here, क्या आप हमारे लिए कुछ चॉकलेट्स भिजवा सकते हैं? चॉकलेट्स खाते हुए ही राजीव गांधी ने Seshan को मुख्य चुनाव आयुक्त का पद स्वीकार करने के लिए अपनी सहमति दे दी, लेकिन वो इससे बहुत खुश नहीं थे। जब वो Seshan को दरवाजे तक छोड़ने आए तो उन्होंने छेड़ते हुए कहा कि वो दाढ़ी वाला शख्स उस दिन को कोसेगा जिस दिन उसने तुम्हें मुख्य चुनाव आयुक्त बनाने का फैसला लिया होगा। दाढ़ी वाले शख्स से राजीव गांधी का मतलब प्रधानमंत्री चंद्रशेखर से था, क्योंकि चंद्रशेखर के कहने पर ही सुब्रमण्यम स्वामी Seshan को मुख्य चुनाव आयुक्त के लिए मनाने गए थे। सुब्रमण्यम उस समय चंद्रशेखर के कैबिनेट में कानून मंत्री थे। Seshan देश के दसवें मुख्य चुनाव आयुक्त बने। Seshan ने चुनाव आयुक्त बनने के साथ ही फर्जी वोटरों पर लगाम लगाने के लिए सरकार को एक प्रस्ताव भेजा। इस प्रस्ताव में कहा गया था कि मतदान पहचान पत्र पर वोटर्स की फोटो लगाई जाए, जिससे फर्जी वोटर्स को रोका जा सके। इस प्रस्ताव का सरकार और नेताओं ने जमकर विरोध किया। सरकार ने साफ मना कर दिया कि भारत में इतनी खर्चीली व्यवस्था संभव नहीं है। इस पर Seshan ने सरकार और नेताओं को दो टूक में कहा था कि जब तक वोटर्स I D पर मतदाता की फोटो लगी वोटर्स I D नहीं बनवाएंगे, तब तक देश में चुनाव नहीं होंगे। इसके बाद साल उन्नीस सौ तिरानवे में फोटो सहित वोटर्स I D की शुरुआत हुई। साल उन्नीस सौ बानवे के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को निष्पक्ष कराने के लिए Seshan ने सभी जिला मजिस्ट्रेटों, पुलिस अफसरों और पर्यवेक्षकों से कह दिया था कि एक भी गलती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। किसी भी गलती के लिए वो खुद जिम्मेदार होंगे। Seshan ने सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही करीब पचास हजार अपराधियों को ये विकल्प दिया था कि या तो वो अग्रिम जमानत ले लें या खुद को पुलिस के हवाले कर दें। अखबारों में छपी कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक तब एक रिटर्निंग ऑफिसर ने कहा था कि हम एक दयाविहीन इंसान के दया पर निर्भर हैं। साल उन्नीस सौ तिरानवे में हर्षद मेहता कांड की वजह से वाणिज्य मंत्री रहे पी चिदम्बरम को इस्तीफा देना पड़ा था। इसके बाद नरसिम्हा राव सरकार ने उस वक्त के योजना आयोग के उपाध्यक्ष रहे प्रणब मुखर्जी को वाणिज्य मंत्री बना दिया। हालांकि प्रणब मुखर्जी संसद के किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। तब तक पश्चिम बंगाल की दो राज्यसभा सीटों पर चुनाव की घोषणा हो चुकी थी। तब ये हुआ कि पश्चिम बंगाल की एक सीट से प्रणब मुखर्जी को राज्यसभा भेज दिया जाएगा, क्योंकि उस समय पश्चिम बंगाल में कांग्रेस के इतने विधायक थे कि वो अपने दम पर कम से कम एक सीट जीत सके। लेकिन इसी बीच मुख्य चुनाव आयुक्त T N Seshan ने दो अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को सत्रह पेज का आदेश जारी कर दिया।
इस आदेश में ये कहा गया था कि जब तक सरकार चुनाव आयोग की शक्तियों को मान्यता नहीं देगी, देश में कोई भी चुनाव नहीं होगा। यानी हर दो साल पर होने वाले राज्यसभा के चुनाव और विधानसभा के उपचुनाव भी, जिनकी घोषणा की जा चुकी थी, आगामी आदेश तक नहीं होंगे। इसके चलते पश्चिम बंगाल की राज्यसभा सीट पर चुनाव नहीं हो पाए और केंद्रीय मंत्री प्रणब मुखर्जी को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा था। इस घटना से उस वक्त के पश्चिम बंगाल के सी एम ज्योति बसु इतने नाराज हुए कि उन्होंने Seshan को पागल कुत्ता तक कह दिया था। वी पी सिंह ने तो यहाँ तक कह दिया था कि हमने पहले कारखानों में लॉकआउट के बारे में सुना था, लेकिन Seshan ने तो प्रजातंत्र को ही लॉकआउट कर दिया है। T N Seshan ने कई चुनावों को तो सिर्फ इस वजह से स्थगित कर दिया था कि उस राज्य में वोटर पहचान पत्र तैयार नहीं था। Seshan के सबसे हाई प्रोफाइल शिकार थे हिमाचल प्रदेश के तत्कालीन राज्यपाल गुलशेर अहमद। चुनाव आयोग द्वारा सतना का चुनाव स्थगित करने के बाद उन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा था। गुलशेर अहमद पर आरोप था कि उन्होंने राज्यपाल पद पर रहते हुए अपने पुत्र के पक्ष में सतना चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रचार किया था। उसी तरह राजस्थान के तत्कालीन राज्यपाल बलीराम भगत को भी Seshan का कोप भाजन बनना पड़ा था, जब उन्होंने बिहार के एक अफसर को पुलिस का महानिदेशक बनाने की कोशिश की थी। Seshan की एक और उपलब्धि थी जिसमें उम्मीदवारों के चुनाव खर्च को कम करना था। उनसे एक बार एक पत्रकार ने पूछा था कि आप हर समय कोड़े का इस्तेमाल क्यों करना चाहते हैं? इस पर Seshan ने जवाब दिया था कि मैं वही कर रहा हूं जो कानून मुझसे करवाना चाहता है, उससे न कम न ज़्यादा। अगर आपको कानून नहीं पसंद तो उसे बदल दीजिए, लेकिन जब तक कानून है मैं उसको टूटने नहीं दूंगा। T N Seshan ही थे जिन्होंने देश के आम आदमी को चुनाव आयोग की ताकत का एहसास कराया था। जब मुख्य चुनाव आयुक्त रहते उन्होंने कहा था कि I eat politicians for breakfast, यानी मैं नाश्ते में राजनीतिज्ञों को खाता हूँ। आज चुनाव आयोग पर सुप्रीम कोर्ट की जो टिप्पणी आई है, वी वी पैट से लेकर ई वी एम तक जो सवाल उठ रहे हैं, चुनाव आचार संहिता का जिस तरह से टॉप लेवल के नेता उल्लंघन कर रहे हैं और उस पर जैसी प्रतिक्रिया आयोग की है, उससे लगता है कि now commission is eating its reputation. ये कहानी आपको कैसी लगी हमें क्विंट के ईमेल I D या इंस्टाग्राम पर लिखकर बताएं और सियासत का अगला एपिसोड किस पर होना चाहिए ये भी सुझाव दें। अगर आप इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो आप क्विंट हिंदी के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ। सियासत क्विंट हिंदी का ओरिजिनल podcast है। इसे एग्जीक्यूटिवली प्रोड्यूस किया है रितु कपूर और संतोष कुमार ने। इस एपिसोड को एडिट किया है अंजलि पलोड ने और background music B M C production से लिया गया है।
आप सुन रहे थे the Quint का podcast.